राधे कृष्ण फ्रेंड्स, वेलकम करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे, जहाँ पे हम कान्हा से रिलेटेड क्राफ्ट वीडियोस बनाते हैं। तो आज हम कुछ इस टाइप की ड्रेस बनाएँगे। इस टाइप का जो मुकुट है वो मैंने अपनी लास्ट वीडियो में सिखाया है, तो आप वहाँ से जो देख सकते हो। अदरवाइज़ आपको इसकी वीडियो जो है एंड स्क्रीन पे मिल जाएगी, तो आप वहाँ से भी चेक कर सकते हो। अब हम बनाने जा रहे हैं, किसी भी कलर में आप बना सकते हो। एम्ब्रॉयडरीड फैब्रिक लिया है मैंने वेलवेट स्टफ़ में, तो इस स्टफ़ को मैंने एक स्ट्रिप कट कर ली है। जो भी साइज़ के आपके ठाकुर जी हैं, आपको उसके अकॉर्डिंग ही जो है ये वाली स्ट्रिप कट करनी है। मैं पाँच नंबर के ठाकुर जी के लिए बना रही हूँ, तो ये वाली जो मैंने स्ट्रिप की लेंथ है वो मैंने thirty eight inch by five inch रखी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, थ्री साइड्स में हल्की हल्की हैमिंग कर लेंगे और उसके साथ ही ऊपर वाली साइड में जहाँ पे हमने हैमिंग नहीं करी वहाँ पे इस तरह से हमने जो है प्लेट्स का एक घेरा तैयार कर लेना है और उसको ठाकुर जी के कमर के जितना ही रेडी करना है। हमने ये वाली जो चीज़ है वो ठाकुर जी के कमर के अकॉर्डिंग ही रेडी करनी है। और उसके बाद जो है हम इस पर एक पट्टी ऐड करेंगे जिसमें हम जो है इसको ठाकुर जी को पहनाने के लिए जो है डोरी इंसर्ट करेंगे। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने कुछ इस तरह से जो है प्लेट्स डालनी है और इसको जो है कंबाइन कर लेना है और उतनी सी स्ट्रिप रेडी करनी है जितना कि हमारे ठाकुर जी की कमर का जो साइज़ होता है, जितना भी इंचज़ का रहता है उतनी हम जो है स्ट्रिप रेडी कर लेंगे ये वाली। तो ये देखिए मैंने कुछ इस तरह से स्ट्रिप जो है वो रेडी कर ली है। अभी मैंने क्या किया, एक जितनी भी साइज़ की हमारे जो है ठाकुर जी के वेस्ट के अकॉर्डिंग ये वाला जो है रेडी हुआ है, उसके अकॉर्डिंग ही हमने एक और स्ट्रिप ले लेनी है। दो इंच की चौड़ाई और लेंथ जो इसके अकॉर्डिंग ही लेनी है। हम इसको हल्का सा बड़ा लेंगे और इसको इस तरह से फोल्ड करके यहाँ पर इस तरह से उल्टा रख के ऐड करेंगे और उसके बाद हमने इसको सीधा करके बैक साइड में जाके स्टिच लगा देना और इसके अंदर ये वाली जो है गोल्डन कलर की डोरी हमने ऐड कर देनी है ताकि हम लोग ठाकुर जी को अच्छे से ड्रेस पहना पाएँ। तो ये देखिए वेस्ट बेल्ट को ऐड करने के बाद ये हमारे पास प्रॉपर घेरा जो है बनकर रेडी हो जाता है। दोनों साइड्स में हमने वेलक्रो टेप को ऐड करना है। अगर आपके पास वेलक्रो टेप नहीं है तो आप कोई भी हुक बटन कुछ भी ऐड कर सकते हो, अदरवाइज ऐसे भी छोड़ सकते हो अगर आपका घेरा जो है प्रॉपर राउंड शेप में बना हुआ है तो। तो ये देखिए ये जो प्रॉपर घेरे की लुक आ जाती है। अब हमने बनानी है चोली। चोली के लिए हमने एक फैब्रिक लिया, उसकी जो है हमने लॉन्ग साइज की थोड़ा स्ट्रिप ली है दस बारह इंच के अराउंड। इसको हम कुछ इस तरह से तीन बार फोल्ड करेंगे और इस पर स्टिच लगा लेंगे। तो एक बेल्ट टाइप में बना लेंगे इसको, इसके दो पार्ट्स करेंगे, उसके अंदर जो है हाफ में स्टिच लगाकर बाकी में जो है साइड पे डोरी ऐड करेंगे। तो अभी जो मैंने बिग साइज़ की जो स्ट्रिप ली थी उसके मैंने दो पार्ट्स किए, उनको मैंने बीच में से हाफ स्टिच लगाया है। अब मैंने क्या किया, एक जो है गोल्डन कलर की डोरी ली है और इसको कुछ इस तरह से फोल्ड करते हुए मैंने स्टिच लगा देना है। तो ये जो देखिए चोली की शेप में बन, बनकर रेडी हो जाएगी। तो ये जो ड्रेस कंप्लीट हो जाती है। तो आपको कैसी लगी वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते।